Hey guys, welcome to this tutorial. This is Rupak और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं अभी तक के जितने सारे इंपॉर्टेंट मिशंस रहे मंगल ग्रह के लिए उनका एक समरी मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ यहाँ पर, लेकिन डिटेल में बहुत ही कम्प्रिहेंसिव तरीके से। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें तो हमेशा UPSC के लिए एक सिग्निफिकेंट सेक्शन रहा है स्पेस सेक्शन, जहाँ से हर साल कोई ना कोई क्वेश्चन पूछते हैं। लेकिन प्रीवियस ईयर हमको इतना ज़्यादा क्वेश्चंस कुछ मिले नहीं है, तो इस बार हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से हमें कुछ सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ क्वेश्चंस मिले। सो बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा डिटेल में। But then before we begin, please don't forget to subscribe to GS with Rupak and click that bell icon. Now आप सोच रहे होंगे सोलर सिस्टम में बहुत सारे प्लैनेट्स हैं, तो फिर हम Mars के पीछे ही क्यों पड़े, क्यों हमें Mars को ही इतना स्टडी करना है? वेल देखिए, बहुत ही सिंपल लॉजिक है। बहुत सारे ऐसे कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है जो Mars शेयर करता है अर्थ के साथ। एग्जाम्पल के तौर पे जो मार्शियन डे है, जिसको सोल्स कहा जाता है, ये होता है 24 our and 37 minute का, जो कि अर्थ से मिलता जुलता है। इसके अलावा जो एटमॉस्फेरिक कॉम्पोजिशन है एंड जियोलॉजिकल फीचर्स है like mountains, craters, channels, lowlands, जैसे कि हमें अर्थ में देखने को मिलता है, सिमिलरली हमको मिलता है Mars में। मैं आपको यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे बताना चाहता हूँ, जैसे कि हमारे अर्थ में ग्रैंड कैनियन मौजूद है, सिमिलरली वैलीज मैरिनेरीज एंड हेलास नाम का दो कैनियन आपको मिलता है Mars में, जो बहुत ही सिग्निफिकेंट साइज के हैं एंड इनको कहा जाता है कि ये Mars का ग्रैंड कैनियन है। वैसे मैं आपको यहाँ पे पूछना चाहूँगा कि ग्रैंड कैनियन जो है ये कौन से कंट्री में स्थित है, कौन से कंट्री में आपको पाया जाता मिलेगा? वेल, देखिए, जैसे कि हमारा एक सैटेलाइट है, नेचुरल सैटेलाइट है मून, सिमिलरली Mars में भी ऐसे दो आपको मिल जाएंगे, एक है फोबोस, दूसरा है डेमोस। एंड ये दोनों में से जो फोबोस है ये बड़ा है compare to the Deimos. Well देखिए, यहाँ पे तो सिमिलरिटीज आपको मिल गए, लेकिन आप सोच रहे होंगे तो इससे क्या, why should we study Mars, still the question arises. Well देखिए, यहाँ पर जब हम Mars को स्टडी करते हैं, हमारा मेन एम रहता है कि हमें ये जानना, ये देखना है कि क्या फ्यूचर में जाके Mars में लाइफ की कोई पॉसिबिलिटीज़ है, या फिर क्या पास्ट में ऐसा कुछ रहा होगा Mars में कि जहाँ पे लाइफ मौजूद हुआ करता था। तो ये बेसिकली हमारा स्टडी पर्पस होता है। इसके अलावा क्योंकि इतने सारे जियोलॉजिकल फीचर्स, एटमॉस्फेरिक फीचर्स हमें सिमिलर दिख रहे हैं, तो हम यहाँ से ये भी आइडिया लगा सकते हैं कि अगर हम Mars का जो इवोल्यूशनरी कोर्स है इसको स्टडी कर पाए तो हम अर्थ का इवोल्यूशन किस तरह से हुआ ये भी हम कुछ हद तक समझ पाएंगे। सो बहुत ही सिग्निफिकेंट एरिया होता है इन स्पेस साइंस। अब देखिए, जो जर्नी रहा है Mars का ये आज का नहीं है, ये स्टार्ट होता है आपका 1960 से। वेल, देखिए, बहुत सारे मिशंस लॉन्च हुए, बहुत सारे फेलियर रहा, करीब करीब छः मिशंस थे जो फेल हुए। इसके बाद फर्स्ट सिग्निफिकेंट जो सक्सेस हमको मिला था it was by USA, that is Mariner 4 mission, जो कि एक फ्लाई बाय मिशन था। इससे पहले सबसे पहले Mars के लिए मिशन लॉन्च किया था सोवियत यूनियन ने, जो कि एक और फ्लाई बाय मिशन था 1960 में, लेकिन वो फेल हो गया। तब सोच रहे होंगे ये फ्लाई बाय मिशन क्या होता है। वेल देखिए, फ्लाई बाय मिशन का मतलब मतलब होता है कोई भी प्लेनेट है उसके पास से एक स्पेसक्राफ्ट गुजरता है या फिर जो आप यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट्स भेज रहे हैं ये गुजरता है एंड इस दौरान जो टाइम पीरियड मिलता है यहाँ पर स्टडी किया जाता है उस प्लेनेट को एंड यहाँ से जो इंफॉर्मेशन हमें मिलता है ये हम एनालाइज करते हैं अर्थ में रह के। सो ये होता है फ्लाई बाय मिशन। जो फर्स्ट सक्सेसफुल ऑर्बिटर मिशन था ये आया था नासा की तरफ से, दैट वाज मैरिनर 9। बहुत ही सिग्निफिकेंट मिशन था। अब ऑर्बिटर मिशन क्या होता है, देखिए एक प्लेनेट होता है, इसके चारों ओर ऑर्बिट करता है आपका जो स्पेसक्राफ्ट है वो। अब ऐसे में ये जो आपका स्पेसक्राफ्ट है ये यहाँ से इंफॉर्मेशन गैदर करता है, डेटा गैदर करता है एंड ये वापस भेजता है अर्थ में, जहाँ पर इनका एनालिसिस होता है। And then first successful lander mission रहा था सोवियत यूनियन की तरफ से, दैट इज Mars 9। अब लैंडर का मतलब होता है यहाँ पर जाएगा आपका जो स्पेसक्राफ्ट है ये जाके यहाँ पे सेटल होगा, यहाँ पे एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड तक फंक्शनल रह के यहाँ पे स्टडी करेगा। So this is a lander mission and ये हुआ था सोवियत यूनियन के तरफ से first time back in 1971। Recent period में अगर बात करें तो आपको मंगलयान पता होगा, इंडिया इसरो का सबसे पहला इंटरप्लेनेटरी मिशन रहा जो कि सक्सेसफुल रहा एंड ये करंटली फंक्शनल है, ऑपरेशनल है, ये चलेगा 2020 तक। इसके अलावा जो रिसेंट पीरियड में हमको देखने को मिला है, इसी महीने 2020 में जुलाई को लॉन्च हुआ था अल अमल मिशन या फिर HOPE mission from UAE and then इसके इमीडिएट बाद हमको देखा चाइनीज एजेंसी की तरफ से, चाइनीज स्पेस एजेंसी की तरफ से तियानवेन मिशन। इसके अलावा मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ जुलाई 30 को इसी साल शेड्यूल है एक और mission from NASA, that is Perseverance mission and ये आपको बहुत ही जल्दी सुनने को मिलेगा कि नासा ने लॉन्च कर दिया है अपना परसिवियरेंस मिशन। सो एक और मिशन लॉन्च होने, होने वाला है जुलाई को या फिर फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त तक आपको देखने को मिलेगा। वेल, देखिए यहाँ पर बहुत सारे मिशंस हम डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन एक आर्टिकल यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ आयरिश टाइम्स का। ये कहते हैं कि Mars mission have high failure rate, success rate बहुत ही कम है। स्टेटिस्टिक्स बताता है करीब करीब 42% होता है सक्सेस रेट। सो नंबर अगर आप देखें तो लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर आप सोचो इसको इस तरह से कि जो एक इंटरप्लेनेटरी मिशन है इसको हम बहुत टाइम दे रहे हैं, बहुत खर्चा कर रहे हैं, एक कंट्री का रेपुटेशन इस पे लगा हुआ होता है। सो ऐसा में जो 42% सक्सेस रेट है वो बहुत ही सिग्निफिकेंटली कम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे अटेम्प्ट्स रहे अलग अलग कंट्रीज़ के, लेकिन सक्सेस रेट जो है बहुत ही लो है। यहाँ पे लकी कहूँगा मैं इंडिया को, या फिर इंडिया का ये एक आ, मैं कहूँगा कि जो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट है वो काफ़ी सिग्निफिकेंट है कि हमको फास्ट इंस्टांस में ही सक्सेस मिल गया था। इसरो का जो पहला मिशन था इंटरप्लेनेटरी मिशन, वो भी Mars में, और वो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही सक्सेसफुल रहा। सो यहाँ पर एक सिग्निफिकेंट अचीवमेंट हम कह सकते हैं फ्रॉम our ISRO.
अब देखिए यहाँ पर हम बात करने वाले हैं इंपॉर्टेंट मिशंस के बारे में। सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगा Mars ऑर्बिटर मिशन को लेके। अब ये जो मिशन है ये इसरो का था, लॉन्च हुआ था 2013 में एंड बेसिकली ये मिशन एक टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेशन मिशन रहा है। हालांकि इस मिशन को अभी एक्सटेंड किया गया है, ये स्टडी कर रहा है Mars को। एंड रिसेंटली मैं आपको बता देता हूँ कि जो Mars का फोबोस है, मून है, Mars का नेचुरल मून है, तो वहाँ से कुछ सिग्निफिकेंट इमेजेस रिसेंटली हमको देखने को मिले इसी हफ्ते। लास्ट वीक में हमको कुछ इमेजेस भेजा गया था and we have studied that particular moon Phobos. So यहाँ पर इस मिशन के साथ इसरो बन जाता है पूरे वर्ल्ड में फोर्थ, ऐसा इन इंडिया बन जाता है fourth country, ISRO is the fourth agency to have entered into the Martian orbit after Roscosmos, NASA and European Space Agency. So ये एक बहुत ही सिग्निफिकेंट अचीवमेंट रहा हमारे लिए एंड इसरो के लिए। अगर आप कॉस्ट के बारे में बात करते हैं तो 450 करोड़ का कॉस्ट रहा विथ लॉन्च वेट जो था 1350 किलोग्राम। हमने यहाँ पर यूज़ किया था PSLV extra large variant PSLV C twenty five. यहाँ पर मैं कंपैरिजन करना चाहूँगा जो नासा का मावन मिशन था उसके साथ। मावन का जो टोटल खर्चा आया वो था करीब करीब इंडियन करेंसी में 4000 करोड़। सो सिग्निफिकेंटली हम कह सकते हैं बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव में हमने इसको अकम्प्लिश किया in comparison to Mavan mission. हालांकि जो मावन था ये डेडिकेटेड मिशन था Mars के लिए। इन कंपैरिजन में अगर हम बात करें जो अपना Mars ऑर्बिटर मिशन, ये बस एक टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेशन मिशन रहा। यहाँ पर हमने सिर्फ पांच इंस्ट्रूमेंट्स को सिलेक्ट किए थे एंड इनका काम था ये स्टडी करेंगे Mars का जियोलॉजी, एनवायरनमेंट, एटमॉस्फेयर को। सो इनको स्टडी करने के लिए हमने पांच इंस्ट्रूमेंट भेजा हुआ था with in that particular mission. So this is the overall scheme of this particular Mars orbiter mission. यहाँ पे आप देख सकते हैं P S L V C twenty five vehicle है, पांच जो मंगलयान है, यहाँ पर पांच इंस्ट्रूमेंट्स आपको लगा हुआ दिखेगा। And this is the trajectory. यहाँ पर देख रहे हैं जो प्लेनेट है अर्थ है, ये सन को ऑर्बिट करता है एंड सन यहाँ पर जो अपना मंगल ग्रह है, जो जो मिशन है मंगलयान जो मिशन है, ये बेसिकली कैसा था, यहाँ पर जो अपना ये स्पेसक्राफ्ट है ये पहले तो ऑर्बिट करेगा अर्थ को, then it will escape, it will reach the escape velocity, जहां पर ये मार्शियन ऑर्बिट के लिए जाएगा and finally it will start orbiting planet Mars. So this was the overall scheme. अब यहाँ पर मिशन का जो ऑब्जेक्टिव रहा, मार्शियन सरफेस को स्टडी करना, मिनरल कॉम्पोजिशन को स्टडी करना एंड एटमॉस्फेयर को स्टडी करना। वेल, देखिए ये तो था ओवरऑल स्कीम, बट then आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कि पहले भी तीन कंट्री पहुंच चुके थे Mars में, ये सारे जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे हम स्टडी करने वाले थे ये ऑलरेडी चल रहा था, नासा ने ऑलरेडी ये कर रखा था। तो फिर ये मिशन जो ये हमारे लिए इतना सिग्निफिकेंट क्यों है? वेल देखिए, ये जो मिशन था ये इसरो का फर्स्ट इंटरप्लेनेटरी मिशन था और फर्स्ट अटेम्प्ट में ही हमने सक्सेस अचीव कर लिया था। ये बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव था इन कंपेरिजन टू मावन। तो जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया, यहाँ पर मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फिगर बताना चाहता हूँ। इस मिशन में जो खर्चा आया पर किलोमीटर इसरो को सात रुपये का खर्चा आया। स्पेस में आप ट्रेवल कर रहे हो और एक किलोमीटर में आपको सात रुपये खर्चा करना पड़ रहा है, तो आप यहाँ से समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव रहा। एक और जो इसका सिग्निफिकेंस है ये मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ। जो मावन मिशन है या फिर जो यूरोपियन स्पेस एजेंसी ये जो मिशन लॉन्च कर रहे हैं रॉस्कोमोस, इनके पास जो लॉन्च व्हीकल है वो काफ़ी हाईली अपग्रेडेड वर्जन है। हालांकि हमारे पास तब बस P S L V XL variant मौजूद था। We did not have the cryogenic technique of G S L V. आज की तारीख में जैसे हमारे पास G S L V mark three है, हमने ये सब अचीव किया था यूजिंग पी एस एल वी, जो कि in comparison to other space agencies इतना ज़्यादा अपग्रेडेड नहीं था। तो इस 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 तरीके से भी जो अपना ये मिशन रहा है ये काफ़ी हद तक एक सिग्निफिकेंट अचीवमेंट हम कह सकते हैं। इसके अलावा इंडिया फर्स्ट कंट्री बना टू रीच Mars. मैं आपको बताना चाहता हूँ चाइना इससे पहले अटेम्प्ट कर चुका था 2011 में, लेकिन चाइना जो है वो बहुत ही बुरी तरीके से फेल कर गया। एंड फाइनली 2013 में आफ्टर टू इयर्स इंडिया ने अपना मिशन लॉन्च कर दिया था एंड सक्सेस भी अचीव कर लिए थे। इकोनॉमिक बेनिफिट बहुत ज़्यादा, जैसे कि फ्यूचर में फॉरेन कॉन्ट्रैक्ट्स हमको मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। हमारा जो फॉरेन जो फोरम है, इंटरनेशनल फोरम है, in terms of space race हमारा जो इमेज है वो काफ़ी हाई हो जाता है। ऐसे में फॉरेक्स अर्निंग के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। स्पेस डिप्लोमेसी में हमें एक अपर हैंड मिल जाता है। कंट्री जो है ये इंडिया की तरफ देखेंगे एक बार कि अगर आपको किसी दूसरे कंट्री को कोई स्पेसक्राफ्ट लॉन्च करना है तो वो इंडिया को अप्रोच करेंगे, क्योंकि हमारा जो सक्सेस है ये काफ़ी सिग्निफिकेंट है। सो, ऐसे में स्पेस डिप्लोमेसी में इंडिया को एक अपर हैंड मिल जाता है। इसके अलावा इसरो जो है ये एक efficient and reliable space agency की तरह उभर के आ गया है। अभी जो इसरो है it is one of the most reliable in terms of launch vehicles and in terms of its missions, in terms of its programs. And ऐसे में हमारा जो स्पेस एजेंसी है फ्यूचर इंस्पिरेशन मिलता है for innovation and experiments. Of course simple सी बात है, जब आप सक्सेस को टेस्ट करते हो तो आप फ्यूचर के लिए भी और भी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक हो जाते हो और भी ज़्यादा आप में ऑप्टिमिज्म आ जाता है। So these are the significance of this particular mission. यहाँ पे मैं बात कर रहा था मावन के बारे में, थोड़ा सा आपको यहाँ मैं बताना चाहता हूँ ये मिशन क्या था। ये देखिए लॉन्च हुआ था अगेन नवंबर 2013 में, इसरो ने लॉन्च किया था ये नवंबर 5 तारीख को अपना मंगलयान, एंड then नवंबर 18 को मावन लॉन्च हुआ था फ्रॉम नासा। कॉस्ट था 671 मिलियन डॉलर एंड इन्होंने यूज़ किया था लॉन्च व्हीकल एटलस 5, जो कि P S L V XL के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा अपग्रेडेड वर्जन है।
अब देखिए मावन जो मिशन है इसका मेन गोल क्या है। इसका मेन गोल है जो Mars प्लेनेट है उनका Mars प्लेनेट का अपर एटमॉस्फेयर स्टडी करना, आयोनोस्फीयर को स्टडी करना एंड ये स्टडी करेंगे interaction with sun and solar wind, किस तरह से जो सोलर विंड है ये मार्शियन एटमॉस्फेयर को अफेक्ट करता है। एंड इसके अलावा जो वॉलेटाइल कंपाउंड्स है यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ये जो है ये किस तरह से आपस में इंटरेक्ट करते हैं एंड ये प्रीवियस जो few in due course of time किस तरह से ये वॉलेटाइल कंपाउंड्स लॉस हुए, इनको स्टडी करना था इस मिशन को। आप यहाँ पे इसका अगर फुल फॉर्म देखते हैं तो आपको बेटर आइडिया मिलेगा। Mars atmosphere and volatile evolution mission. Martian जो एटमॉस्फेयर है ये किस तरह से इवॉल्व हुआ है, हिस्ट्री में, पास्ट में ये कैसा रहा एंड फ्यूचर में यहाँ से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि presence of liquid water, planet जो कि इसका हैबिटेबिलिटी कितना है, क्लाइमेट के बारे में हम स्टडी करेंगे। सो ये सारे मिशन, ये सारे ऑब्जेक्टिव्स लेके डेडिकेटेड मिशन लॉन्च किया था नासा ने, जिसका नाम था मा, मावन। अब मावन का एक जो मैंने ऑलरेडी बता रखा है आपको, ये बेसिकली नासा का एक डेडिकेटेड मिशन था एंड करेंटली ये फंक्शनल है। इसके अलावा अभी रिसेंट पीरियड में एक और मिशन हमको देखने को मिल रहा है, अल अमाल, जो कि यूएस यूएई की तरफ से आया है। इसका जो ट्रांसलेशन होता है HOPE mission. ये देखिए इस्लामिक, किसी भी इस्लामिक कंट्री का ये पहला मिशन है। इसका जो कॉस्ट है, एक्सपेक्टेड कॉस्ट है दो दो सौ मिलियन डॉलर का। अब देखिए ऐसे भी ऑलरेडी Mars में बहुत सारे कंट्रीज, चार कंट्रीज प्रेजेंट है। पांचवा जो कंट्री है इसके लिए रेस चल रहा है अभी यूएई एंड चाइना के बीच में। ऐसे में यूएई ने अपना मिशन लॉन्च कर दिया है एंड यूएई अगर सक्सेसफुल रहता है तो फर्स्ट इस्लामिक कंट्री बन जाएगा to reach Martian surface, not surface, Martian orbit. अब देखिए ऑलरेडी ये पहला कंट्री है जिसने Mars के लिए अपना इंटरप्लेनेटरी मिशन लॉन्च किया है इन द इस्लामिक वर्ल्ड. अब ये जो मिशन है ये एक्सपेक्टेड है कि ये Mars को रीच कर जाएगा बाय फरवरी 2021। अब सिग्निफिकेंट बात यहाँ पर यह है, एक कोइंसिडेंट है कि 2021 जो है ये 50 इयर्स कंप्लीट होता है UAE after forming as a country, इसका 50 साल पूरा होता है 2021 में। सो ये एक कोइंसिडेंस आप बोल सकते हैं यहाँ पर, लेकिन अगर ये सक्सेस होते तो ये एक बहुत ही सिग्निफिकेंट अचीवमेंट रहेगा। इन्होंने इस लॉन्च के लिए मदद लिया था जापानीज जो लॉन्च व्हीकल है H one one A, Mitsubishi heavy industries का जो मैन्युफैक्चर्ड ये लॉन्च व्हीकल है, काफ़ी reliable launch vehicle Japanese industry का, तो इन्होंने ये लॉन्च व्हीकल यूज़ किया था। ऑब्जेक्टिव क्या है इस मिशन का? ऑब्जेक्टिव है एटमॉस्फेयर को स्टडी करना, क्लाइमेट जो है किस तरह से इफेक्ट होता है क्लाइमेट चेंज मार्शियन एटमॉस्फेयर में, इसको स्टडी करना। अगर ये सक्सेसफुल रहता है तो हमको फर्स्ट टाइम ग्लोबल व्यू मिलेगा of Martian weather at all times of day. So ये काफ़ी अपने आप में एक सिग्निफिकेंट फैक्टर रहेगा। हमें देखना पड़ेगा कि अगर ये मिशन सक्सेसफुल रहता है तो ये साइंटिफिक कम्युनिटी के लिए ओवरऑल एक काफ़ी सिग्निफिकेंट मिशन होगा।
सो, ये एक बहुत ही हाईली सिग्निफिकेंट मिशन है अपने आप में यूएई के लिए भी, क्योंकि देखिए ये एक तो अपने आप में क्योंकि इस्लामिक कंट्री है, यहाँ से फर्स्ट टाइम इन्होंने कोई मिशन लॉन्च किया, इससे पहले किसी ने सोचा भी नहीं था अपना एक इंटरप्लेनेटरी मिशन लॉन्च करने का। सो बेसिकली जो फ्यूचर होगा इसके बाद अगर ये मिशन सक्सेसफुल रहता है सो हमें देखने को मिल सकता है फ्यूचर में ऐसे और भी बहुत सारे missions from the different Islamic countries and जो साइंटिफिक डेवलपमेंट होगा वो होगा काफ़ी इमेंस। वेल, आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कि क्या ये फर्स्ट टाइम है जब यूएई ने स्पेस में अपना कदम रखा? वेल, नहीं, यूएई अभी फर्स्ट टाइम नहीं है। यूएई ने ऑलरेडी अपना अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट जो है ये लॉन्च कर चुके कर चुके हैं with the help of South Korea. And इसके अलावा यूएई से एक एस्ट्रोनॉट ऑलरेडी स्पेस में जा चुके हैं इनटू the I I S S. यहाँ पर आप एक आर्टिकल देख सकते हैं 2019 से, हज़ा अल मंसूरी जो फर्स्ट एमिरेटी बने, एमिरेटी एस्ट्रोनॉट, एंड ये जाके आठ दिन तक प्रेजेंट थे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में। सो यूएई जो है स्पेस जर्नी में ऑलरेडी काफ़ी सिग्निफिकेंट अचीवमेंट्स अचीव कर चुके हैं, गोल्स जो है अचीव कर चुके हैं, लेकिन अभी ये जो इंटरप्लेनेटरी मिशन है ये अपने आप में इनके लिए काफ़ी सिग्निफिकेंट मिशन है। इसके बाद आता है Tianwen-1 मिशन, जो कि चाइनीज स्पेस एजेंसी का बहुत ही एक एम्बिशियस मिशन है। अगर ये सक्सेसफुल रहता है तो ये फर्स्ट टाइम होगा जब एक ऑर्बिटर, एक लैंडर एंड एक रोवर ये सारे एक साथ कोई कंट्री लॉन्च करता है, कोई स्पेस एजेंसी लॉन्च करता है एंड एक साथ सक्सेसफुल होते हैं। अभी तक ऐसा किसी ने भी नहीं किया। बहुत ही ज़्यादा ये एम्बिशियस मिशन है फ्रॉम चाइना। एंड इसके लिए इन्होंने लॉन्च किया, जो लॉन्च व्हीकल यूज़ किया that is long March five. मैंने ऑलरेडी लॉन्च व्हीकल पे एक वीडियो कवर कर रखा है, अगर आपको जानना है इनके बारे में डिटेल में तो आप मेरा वो वीडियो विजिट कर सकते हैं। ये लॉन्च हुआ था फेब्रुअरी इसी जो सॉरी जुलाई में 2020 में, एंड ये रीच कर जाएगा फेब्रुअरी 2021 में। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो HOPE mission है ये भी रीच करेगा फरवरी 2021 में। सो अभी देखने वाली बात यह है कि जो फिफ्थ कंट्री होगा स्पेस Mars में पहुँचने वाले, तो वो कौन होगा, whether it will be UAE और it will be China. Objective क्या होगा, ये मार्शियन सॉइल को स्टडी करेंगे, जो आइस वाटर डिस्ट्रीब्यूशन इनको स्टडी करेंगे, mineral composition, then Martian climate and inner composition, जो जियोलॉजिकल कॉम्पोजिशन है। यहाँ पर एक स्केच आप देख सकते हैं, इनका एक थ्री डी मॉड्यूल इन्होंने बना रखा है, इनका जो लैंडर होगा कुछ इस तरह का होगा। वेल, देखिए जो Mars में जर्नी है चाइना का, ये पहला नहीं है, ये ऑलरेडी चाइना चाइना जो है ये ऑलरेडी ट्राई कर चुके हैं पहले भी 2011 में, जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताया इनका मिशन था यांग हो, ये इन्होंने रशियन स्पेस एजेंसी के मदद से किया था फोबोस ग्रांट मिशन के साथ इन्होंने कोलाबोरेट किया था और लॉन्च किया था अपना यंग हो वन, लेकिन ये काफ़ी बुरी तरीके से फेल हो चुका था और उसके दो साल बाद ही इसरो बन गया fifth fourth space agency to reach the planet Mars. So ये तो है अभी का ये जर्नी, करंट सिनेरियो। इसी महीने एक और मिशन लॉन्च होने वाला है, मैं उसके लिए आपके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो लेके आऊँगा, that is the Perseverance mission of NASA. यहाँ पर मैं आपसे पूछना चाहूँगा प्रीलिम्स फैक्ट्स में कि आपको मैंने दो ऑप्शन दे रखा है, आपको बताना है कि कौन सा करेक्ट है। Curiosity is a joint mission by NASA and European Space Agency. Option B है कि it is an astrobiology mission, ये लाइफ को खोज करने वाला मिशन है Mars में। सो आपको यहाँ से ऑप्शन सिलेक्ट करना है। मैं चाहता हूँ कि आप यहाँ से करेक्ट ऑप्शन सिलेक्ट करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि which one of this correct. फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for listening and God God bless you all.